नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे फसाई, अर्थात F S S A I. इसको अंग्रेजी में कहा जाता है food safety and standard authority of India. Hindi में कहा जाता है भारतीय खाद्य संरक्षा एवं मानक प्राधिकरण एक्ट 2006। ये कब पारित हुआ था? 2006 में एक कानून बनाया गया था जो लागू कब हुआ? 5 सितंबर 2008 को ये लागू कर दिया गया। इसका प्रमुख उद्देश्य ये था ताकि उपभोक्ता काय से बच सके, मिलावटी सामानों से बच सके। इसके प्रमुख नगरों में सात केंद्र हैं तथा इसका प्रमुख केंद्र न्यू दिल्ली में है, अर्थात नई दिल्ली में है। पूरे देश में इसकी बहत्तर से लेकर तिहत्तर तक प्रयोगशालाएँ हैं जो मिलावटी सामानों पर गिद्ध की तरह नज़र बनाए रखती हैं। अब किन किन सामानों की ये जांच करता है, कौन कौन से सामान इसके अधिकार क्षेत्र में आते हैं? अनाज व दालें, फल व सब्जी, मीट व मीट प्रोडक्ट, मिल्क व मिल्क प्रोडक्ट, ऑयल व फैट अर्थात खाने का तेल व फैट, स्वीट्स व कन्फेक्शनरी, वाटर एवं बिवरेज, फिर है मसाले व स्यूलिनरी, एंटीबायोटिक व स्वीटनर, शुगर व हनी, उनके प्रोडक्ट आदि इसकी श्रेणी में आते हैं। तो दोस्तों, इनकी क्या करता है, समय समय पर ये जांच करता रहता है। आपने देखा होगा किसी भी पैकेट पर ये जरूर छपा हुआ आता है। अब इसी के मानक दो चिन्ह और हैं, ये एक तो एक ग्रीन रंग का होता है और एक रेड का रंग का होता है, जो हमें क्या दर्शाता है, अर्थात इस सामान में पूरा का पूरा ये सामान कैसा है, वेजिटेरियन है, अर्थात शाकाहारी है। और ये जो रेड रंग होता है, जो कत्थई रंग होता है, ये हमें क्या दर्शाता है, नॉन वेजिटेरियन, अर्थात इसमें मांस अंडा मिला हुआ है। कुछ निशान आजकल का ये वाला भी बनने लग गया है कुछ पैकेटों पर, ये वाला निशान अर्थात इसमें शाकाहारी चीज़ मिले, मिली हुई है। अगर कुछ पैकेटों पर इस प्रकार का निशान आता है तो ये क्या है, हमारा गलत है, अर्थात आपको भ्रमित करने के लिए चिन्ह बनाए गए हैं। तो आपको इस प्रकार का चिन्ह, इस प्रकार का चिन्ह तथा इस प्रकार का चिन्ह देख देखकर ही अपना सामान लेना चाहिए। और दोस्तों, अगर आप कृषि की दुकान डाल रहे हो, या फिर आप एक सब्जी वाले हो, या फिर आप दूध की दुकान डाल रहे हो तो आपको FSSAI से लाइसेंस लेना ही पड़ेगा। स्वीट पार्लर भी डाल रहे हो, बिस्कुट की फैक्ट्री भी डाल रहे हो या फिर बेच रहे हो तो आपको FSSAI से लाइसेंस लेना ही होगा। तो उम्मीद है दोस्तों, आज आपको FSSAI के कार्य पता चल गए होंगे और आप अपने सामानों पर इन चिन्हों को देख लीजिए और अगर इस प्रकार के चिन्ह लगे हुए हैं तो ये रॉन्ग है, अर्थात गलत है। ये दोनों सही है और ये भी सही है। तो धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।